हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनीमे की इस दुनिया में। दोस्तों, पूरी एनीमे फैमिली को कॉन्ग्रेचुलेशंस देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन अभी ना लड़की वाले सिर्फ देखने आने वाले हैं, <laughs> शादी फिक्स नहीं हुई है और कुछ लोग तो हनीमून तक पहुंच चुके हैं। <laughs> देखो, अगर शादी फिक्स हुई ना तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, और नहीं हुई तो नहीं बताऊंगा, नहीं तो फिर मेरी खिल्ली उड़ जाएगी कि रिजेक्ट कर दिया। ठीक है, तो चलो अब एपिसोड स्टार्ट करते हैं। ब्रुम, ब्रुम, ब्रुम। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि उसाटो और सेनपाई दोनों वापस किंगडम में आ चुके हैं और उन्हें देखकर किंग काफी ज्यादा खुश होते हैं। किंग पहले तो उन लोगों से माफी मांगते हैं और फिर उसाटो से पूछते हैं कि रेस्क्यू टीम में उसकी ट्रेनिंग कैसी चल रही है, जिसे सुनकर उसाटो पहले तो घबरा जाता है क्योंकि रोज भी वहीं पर खड़ी होती है और इसीलिए वो किंग से कहता है मेरी ट्रेनिंग वो तो काफी अच्छी चल रही है, जिसे सुनकर किंग बहुत खुश होते हैं कि चलो बढ़िया है फिर तो। और फिर वो उन लोगों को आज के दिन आराम करने के लिए भेज देते हैं, लेकिन उन्होंने रोज और जनरल को वहीं पर रोक लिया था और ये बात उसाटो को काफी ज्यादा अजीब लगती है। लेकिन इसके ऊपर ज्यादा ना सोचकर वे लोग अपने अपने रूम में जाने लगते हैं। लेकिन तभी काजुटो और प्रिंसेस उनकी तरफ भागते हुए आते हैं। काजुटो कहता है कि मुझे तुम लोगों की काफी ज्यादा चिंता हो रही थी। तो प्रिंसेस कहती है कि काजुटो तो आप लोगों को ढूंढने के लिए आने ही वाला था, लेकिन रोज ने उसे रोक लिया। और इसके बाद वो चारों फाउंटेन के पास बैठकर बातें फेंकने लगते हैं, जिस दौरान काजुटो उसाटो से कहता है कि रोज तुम पर काफी ज्यादा भरोसा करती है। दरअसल वो ऐसा इसलिए कह रहा था क्योंकि पिछले एपिसोड में रोज ने उसे कहा था ना कि उसाटो आसानी से नहीं मरेगा और अगर वो ठीक है तो सेनपाई भी ठीक ही होगी। और बस ये सुनकर ही काजुटो की सांस में सांस आई थी, जिसे सुनकर उसाटो मन में कहता है बेचारा इनोसेंट काजुटो, उसने काफी आसानी से रोज की बातों पर भरोसा कर लिया, एक नंबर की खूसट है खूसट वो। और इसीलिए वो उसके कंधे पर हाथ रखकर कहता है दोस्त तुम और सेनपाई हमेशा ऐसे ही इनोसेंट बने रहना। और इसके बाद उसाटो और सेनपाई रेस्ट करने के लिए निकल जाते हैं। तभी प्रिंसेस काजुटो से कहती है कि आप जब भी उन दोनों के साथ होते हो तो काफी ज्यादा खुश दिखते हो, जिस पर काजुटो कहता है कि हाँ वो इसलिए क्योंकि हम तीनों एक ही वर्ल्ड से आए हैं। जिस पर प्रिंसेस उदास होकर कहती है तो क्या मेरे लिए कोई जगह नहीं है? जैसे सेनपाई मुझे मेरे नाम से पुकारती हैं वैसे आप क्यों नहीं पुकारते? इस बात का मुझे काफी ज्यादा बुरा लगता है। क्या आप अब से मुझे मेरे नाम से पुकारेंगे? जिसे सुनकर इनोसेंट काजुटो को प्रिंसेस के प्यार भरे इशारे समझ नहीं आते और वो कहता है ठीक है, अगर आप ऐसा ही चाहती हैं तो मैं आपको आपके नाम से ही बुलाऊंगा। तो वहीं दूसरी तरफ किंग और उनका मिनिस्टर जनरल और रोज को बताते हैं कि हमने उन लुटेरों से पूछताछ की है जिन्होंने सेनपाई और उसाटो पर अटैक किया था। उनके मुताबिक वो पास ही के लैंड से आए हैं और उनका कहना है कि वहाँ पर मॉन्स्टर की तादाद बढ़ती जा रही है और वे किसी से डर कर उनकी तरफ आ रहे हैं। जिसे सुनकर जनरल कहता है कि वो मॉन्स्टर जरूर डीमन आर्मी से डरकर इस तरफ भाग रहे होंगे। तो किंग कहता है कि हाँ, मुझे भी यही लगता है। जिस पर जनरल कहता है कि डीमन आर्मी इस बार हमें पिछली बार की तरह कमजोर समझने की गलती नहीं करेगी, वो तो हमारे पूरे किंगडम पर कब्जा करने की फिराक में आ रहे होंगे। जिसे सुनकर किंग उसे तुरंत सभी सोल्जर्स की यूनिट को स्टैंड बाय पर रखने के लिए कहता है। तो वहीं जनरल और मिनिस्टर के वहां से जाने के बाद किंग रोज से कहते हैं कि मेरे पास तुम्हारे लिए भी एक टास्क है, जिसे सुनकर रोज समझ जाती है और कहती है तो आप चाहते हो कि मैं डीमन लॉर्ड की आर्मी का पता लगाऊं, जिस पर किंग हाँ में सर हिलाते हैं। और वो ऐसा इसलिए कह रहे थे क्योंकि रोज के हिसाब से वो पूरे किंगडम में सबसे ज्यादा तेज भाग सकती है। तो रोज इस टास्क को एक्सेप्ट करके वहां से जाने वाली थी कि तभी किंग उसे रोककर उसके पास आकर कहते हैं कि क्या तुम पिछली बार की तरह इस बार भी सोल्जर्स को लीड नहीं कर सकती, जिस पर रोज कहती है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैं अब दोबारा से उस पोजीशन पर जाने का कोई इरादा नहीं रखती। जिसे सुनकर किंग कहते हैं कि क्या तुम अभी भी, तभी रोज बोल पड़ती है कि हाँ, मैं अभी भी मेरी टीममेट्स की डेथ का जिम्मेदार खुद को मानती हूँ और ये जो मेरी सीधी आंख पर जख्म है वो कभी भी मुझे उस बात को भूलने नहीं देगा। जिस पर किंग कहते हैं कि रोज, लेकिन उसमें तुम्हारा कोई फॉल्ट नहीं था। जिस पर रोज कहती है कि नहीं, वो मेरा ही फॉल्ट था, मैं जानती थी कि मैं डेथ को हील नहीं कर सकती, लेकिन इसके बावजूद मैं उन्हें बैटलफील्ड में लेकर गई और ये जख्म उसी बात का पनिशमेंट है और इसीलिए मैंने रेस्क्यू टीम की भी स्थापना की ताकि लड़ने के बजाय मैं जख्मी लोगों को बचा सकूं। जिस पर किंग कहते हैं कि हाँ, तुमने पिछले दो सालों में रेस्क्यू टीम की मदद से काफी सारे लोगों की जान बचाई है और इससे तुम्हारा गोल कंप्लीट हो गया होगा। जिसे सुनकर रोज कहती है कि हाँ, लेकिन रेस्क्यू टीम बनाने का मेरा एक और मकसद है, मैं अपने वंशज को ढूंढना चाहती हूँ। जिसे सुनकर किंग थोड़े हैरान रह जाते हैं क्योंकि कोई भी रोज को टक्कर नहीं दे सकता। जिस पर रोज कहती है कि इसीलिए तो मैं इतनी कड़ी ट्रेनिंग करवाती हूँ ताकि एक दिन मुझे मेरा वंशज मिल जाए और शायद मुझे वो मिल भी गया है। जिसे सुनकर किंग समझ जाते हैं कि वो उसाटो की बात कर रही है। जिस पर रोज कहती है कि हाँ, उसकी सर्वाइवल इंस्टिंक्ट, स्ट्रॉन्ग एबिलिटीज और जीने की चाहत उसे मेरा वंशज बनाने के लिए परफेक्ट कैंडिडेट बनाती है। अगर सही मायने में कहूँ तो वो डिट्टो उसी की कॉपी है जिसने मेरे हाथों में दम तोड़ा था, लेकिन किसने दम तोड़ा था वो हमें नहीं बताया जाता। और बस इसी वार्तालाप के बाद रोज डीमन आर्मी के ठिकाने का पता लगाने के लिए निकल जाती है। इसके बाद रात में अपने बेस पर आने के बाद उसाटो को टेबल पर एक लेटर पड़ा हुआ मिलता है। दरअसल रोज ने ये लेटर उसे एक पर्टिकुलर एड्रेस पर डिलीवर करने के लिए कहा है। तो वहीं दूसरी तरफ भारी बारिश में भी डीमन आर्मी अमिला के कमांड पर नदी पर पुल बना रही होती है ताकि वो लोग किंगडम पर अटैक कर सके।
आगे हम देखते हैं कि जब अमीला ब्लैक नाइट से बहस कर रही होती है तभी सोल्जर आकर उसे बताते हैं कि हुजूर नदी के उस पार कोई खड़ा है, जिसे देखकर अमीला कहती है कि कोई बात नहीं, वो जब तक किंगडम में जाकर इसके बारे में रिपोर्ट करेगा तब तक तो हम किंगडम में घुस चुके होंगे। मगर तभी वो सामने खड़ा बंदा एक बड़ा सा पेड़ इनकी तरफ फेंक कर जो पुल इन लोगों ने बनाया था उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। ये देखकर अमीला को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि अरे बाप रे ये कैसे हो सकता है। लेकिन जब वो गौर से देखती है तो उसके सामने और कोई नहीं बल्कि उसकी पुरानी जानी दुश्मन रोज खड़ी होती है। अब क्योंकि इतनी भारी बारिश में इतनी मुश्किल से जो पुल बनाया था वो टूट गया था, इसीलिए अमीला गड़बड़ा जाती है। तो वहीं रोज तो उसकी चीख सुनकर उसे एक बड़ी सी स्माइल देकर वहां से भाग खड़ी होती है और वो मन में कहती है कि मेरा तुम लोगों को रोकने का कोई मकसद नहीं था, मैं तो सिर्फ तुम लोगों को थोड़ा और डिले करवाना चाहती हूँ। जिसके बाद दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अगले दिन उसाटो वो लेटर पहुंचाने के लिए सिटी में चला जाता है और जब वो वहां पर पहुंचता है तो उरुरु उसका welcome करती है। उसे देखकर वो समझ जाती है कि उसाटो ना रेस्क्यू टीम से आया है और वो उसका नाम गेस करने की कोशिश करती है और वो कहती है कि तुम्हारा नाम शायद रेबिट, रकून, स्क्वेरल या फिर कैट है। ये सब सुनकर उसाटो कहता है, अरे अरे देवी जी आप रहने दीजिए, मेरा नाम मैं खुद ही बता देता हूँ, मेरा नाम उसाटो है। आगे वो कहता है कि शायद तुम ओरगा की बहन हो, है ना? जिस पर उरुरु हाँ में जवाब देती है। तो उसाटो कहता है कि ओरगा कहाँ पर है? तो उरुरु कहती है कि वो अंदर एक पेशेंट को देख रहे हैं, क्या तुम देखना चाहोगे? जिस पर उसाटो हाँ में जवाब देता है, हाँ देख लेंगे। और फिर वो दोनों पर्दे के पीछे से छुपकर देखने लगते हैं। वहां पर खड़े खड़े उरुरु कहती है कि उसका भाई ना बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, इसीलिए शांति से खड़े रहकर सिर्फ देखो। तो इधर ओरगा अपने हीलिंग मैजिक से एक बच्चे की चोट को ठीक कर रहा था, जिसके थोड़ी देर बाद वो बच्चा पूरी तरीके से ठीक हो जाता है। और फिर आगे हीलिंग खत्म होने के बाद उसाटो ओरगा को रोज का भेजा हुआ लेटर देता है और फिर उरुरु उसाटो से बेस की बातें करने लगती है। तो वहीं इधर ओरगा रोज का दिया हुआ लेटर खोलकर पढ़ने लगता है। लेटर पढ़ते ही उसके चेहरे का रंग ही बदल जाता है, मानो उस लेटर में कोई काफी बुरी चीज लिखी हुई हो, लेकिन वो इसके बारे में उसाटो और उरुरु को कुछ नहीं बताता। आगे फिर वे सब लोग हंसी मजाक करते हुए बात कर ही रहे थे कि तभी एक आदमी आकर उन्हें अपने साथ चलने के लिए कहता है, क्योंकि उसका दोस्त और दो और लोग छत को रिपेयर करते हुए नीचे गिर गए थे, जिसे सुनकर ओरगा फटाफट उसाटो को भी अपने साथ आने के लिए कहता है। इंसिडेंट वाली जगह पर पहुंचने पर ओरगा उसाटो और उरुरु को भी एक एक पेशेंट को ठीक करने का कहता है। उसाटो उस आदमी के जख्म को देखकर सोचता है कि मैंने इससे पहले ओरगा और सेनपाई की मामूली चोटों को हील किया है, लेकिन ये जख्म तो काफी ज्यादा खतरनाक लग रहा है और शायद बैटलफील्ड में तो मुझे इससे भी भयानक चीजें देखने के लिए मिलेगी। तभी पीछे से ओरगा उसाटो को कहता है कि घबराने की कोई बात नहीं है उसाटो, तुम सिर्फ उस आदमी के जख्म पर फोकस करके अपने हीलिंग मैजिक का यूज करो और अपने आप पर भरोसा रखो, बाकी सारा काम हीलिंग मैजिक खुद ब खुद कर लेगा। जिसे सुनकर उसाटो मन में कहता है कि जब रोज मुझ पर भरोसा कर सकती है तो मैं खुद खुद पर भरोसा क्यों नहीं कर सकता। इतना कहते ही वो अपने हीलिंग मैजिक का यूज करना स्टार्ट करता है और देखते ही देखते उस आदमी का दर्द उड़न छू हो जाता है। खैर इसके बाद उसाटो दोनों भाई बहन को बाय बोलकर बेस की तरफ निकल जाता है। तभी इस तरफ ओरगा उरुरु को बताता है कि जो लेटर रोज ने उन्हें भेजा है उसमें वॉर की प्रिपरेशन करने के लिए कहा गया है। जल्द ही डीमन आर्मी उन पर हमला करने वाली है। हालांकि हम लोगों की तरह उसाटो के पास बैटलफील्ड का एक्सपीरियंस तो नहीं है, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि रोज जल्द ही उसे उसकी ट्रेनिंग भी दे देगी। अब वॉर की बात सुनकर उरुरु काफी ज्यादा उदास हो जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ जब उसाटो शॉप ओनर से फ्रूट्स लेकर अपने बेस की तरफ जा रहा था, तभी अचानक से एक लड़की उसका हाथ पकड़कर कहती है कि सिर्फ तुम ही हो जो ये देख सकते हो, इसका मतलब तुम ही हो जो आने वाले फ्यूचर को चेंज भी कर सकते हो। इतना कहते ही उस लड़की की आंखें और रेड कलर से चमकने लगती हैं और फिर उसाटो को एक विजन दिखाई देता है कि डीमन आर्मी के हमले के कारण चारों तरफ तबाही मच गई थी। साथ ही में ब्लैक नाइट ने काजुटो और सेनपाई दोनों को खत्म कर दिया है, जिसे देखकर उसाटो काफी ज्यादा डर जाता है। तभी वो लड़की कहती है कि मैंने अपना काम कर दिया है, अब तुम्हें अपना काम करना है। जिसके बाद वो वहां से चली जाती है और उसाटो तो वैसे ही डर के मारे वहां पर खड़ा हुआ था। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।